Hello guys, welcome to our YouTube channel. आज का टॉपिक है Dates Module. उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि हमारे YouTube चैनल पर Machine Learning and Python की टुटोरिय सीरीज चल रही है. ज़िए आपने मुपली वीडियोस नहीं दिखनी है, तो उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन and i बटन में दे दूँगा. अब वहाँ जाकर उनको पहले देख सकते हूँ. अब बात करते हैं Dates Module के बारे में. दोस्तों, ज़िए आपको नहीं पता कि Modules क्या होते हैं, तो उसकी मेनी वीडियो पहले इसे बनाई हुई है. आप पहले उस वीडियो को जाकर देख लीजिए, ज़िए पैकेज इंस्टॉलर से आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं होगी. यह पाइफन के साथ ही आता है, ठीक है? और मैंने क्या किया है? यहाँ पहले लिखा X variable क्रेट किया है यह फिर object क्रेट किया, वहाँ पर date time, date time जो भी हमारा module है, उसके अंदर एक और module है, जिसका नाम है date time, यह फिर कोई function है, और उसके अंदर एक और function है, जिसका नाम है now, उसे मैंने call किया है, और बाद में यह नहीं कहा लिखा print x.month, मैंने इसे run किया, ठीक है, run करने के बाद यहाँ पर मेरी पास आ गया 4, 4 क्या है, कि 4th month चल रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, आपको दखा देता हूँ, कि April का month चल रहा है, वो क्या होता है, 4th month of the year, ठीक है, उसी तरह, यदि मैं यहाँ पर लिखूँगा year, ठीक है, और इसे run कर दूँगा, ठीक है, run करने के वाद मुझे पता लग गया कि कौन सा साल यह चल रहा है, 2020, ठीक है, इसी तरह, आप यहाँ पर कोई और भी लिख सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पर जैसे मैंने आपको months बता दिया, year बता दिया, उसे तरह, आप किसी भी particular date को भी देख सकते हैं, जैसे कि आ यह बलना जो उसी वीडियो है, वो record हो रही है, ठीक है, इसी तरह, आप date modules की help से इन सब चीजों को find out कर सकते हो, दोस्तों, आप सोचे होंगे कि हम date module को use कप करेंगे, दोस्तों, for example, आपने कोई alarm clock बनानी हो, ठीक है, या फिर कोई program हो, जिसको आप चाहते हो कि एक particular time के बा आप चीजों के बारे में, ठीक है, बस आप यह समय लिजे कि जो सा date time module है, वो बस dates के साथ ही हम, जो की dates होते हैं, उनके साथ ही हम deal करते हैं, ठीक है, अब आगे बात करते हैं, जहां पर तो हमने लिखा था dot now, dot now का मतलब कि जो सा ab time हो रहा है, वो बताए, वो जो भी हमारा पर x लिख दूँ, और run कर दूँ, तो यह मुझे पूरा end particular सारी चीजे बताएगा, कि 15 date है, आज April month है, 2020 year है, और 20, मलब कि आज 11 बचकर, 57 minutes, 50 seconds और जो minor seconds है, वो भी बता रहा है, ठीक है, हमें, ठीक है, यह सारे हम with the help of now function की help से कर सकते हैं, जो की dates module में present रुकता है, ठीक ह रहे हम वाली कोई date लिखनी हो, ठीक है, जो की मैंने यहां पर लिखा है, 2020, 5 and 17, ठीक है, मैंने क्या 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 गया, 2020, 5, 17, ठीक है, वहाँ पर हमने now को यूज किया था, उस time पर हम जो सा current time चल रहा है, उसे हम check कर रहे थे, but इस time पर हम क्या चेक कर रहे है, कि जो सा future में आने वाला time है, वह क्या है, जैसे कि मैंने यहां पर variable में यह वाला data डाल दिया, जैसे कि मैं कोई भी program बना रहा हूँ या फिर कोई software बना रहा हूँ, उसमें मैं चाहता हूँ कि जब भी इतनी तरीक हो, उस time पर कोई particular task perform हो जाए, या फिर कोई particular चीज रन हो जाए, या फिर कोई जैसे alarm clock होता है, कि यह वाला song या फिर यह वाला alarm automatically run हो जाए, ठीक है, तब हम इस चीजों को use करते हैं, यह बस एक introduction video है कि daytime module होती क्या है, आप बस इसका ऐसी use करके check कर सकते हो, ठीक है, बाकी internet से आपको पता लग जाएगा, daytime modules के बारे में और भी चीज़े, आप, वह आपका homework है, यह आपने check करना है कि daytime modules के help से हम क्या क्या कर सकते हैं, इन python, ठीक है, दोस्तों, आज के लिए बस इत्म ही, आगली बार मेनेंगे एक नए topic हिससा, till then, good bye.